जींद में सीएम फ्लाइंग स्क्वाड की टीम ने एक दवा factory पर raid मारते हुए बड़े स्तर पर दवाइयां पकड़ी हैं। जानकारी के मुताबिक ये दवा factory एक प्राइवेट स्कूल कैंपस में चल रही थी, जहां एंटीबायोटिक दवाइयों को पैक कर सप्लाई किया जा रहा था। सीएम फ्लाइंग स्क्वाड की टीम को मौके से बड़ी संख्या में कैप्सूल, गोलियां और पैकिंग का सामान मिला है। वहीं दवाइयों के सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं। जिला ड्रग कंट्रोलर की शिकायत पर सिविल लाइन थाना पुलिस इस मामले की जांच करेगी। पुलिस ने इस मामले में स्कूल संचालक और दवा factory संचालक को हिरासत में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है।
एक रवि हैं, उनके जो स्कूल भी है यहाँ पे, वहाँ पे raid की है। तो वहाँ पे पीछे देखा तो काफ़ी भारी मात्रा में अंग्रेजी दवाइयाँ बना बनाई जा रही हैं। इनके पास कोई भी अंग्रेजी दवाई को बनाने का लाइसेंस नहीं है और ना ही इन्होंने इस तरह की कोई परमिशन दे रखी है। यहाँ पे कई प्रकार की दवाइयों की पैकेजिंग चल रही है, कैप्सूल बन रहे हैं जो कि नकली हैं, जिनको हमने फार्म सोलह पे और फार्म सत्रह पे सैंपल भी ले लिए हैं और इनको बरामद कर रहे हैं। आगे कार्रवाई जो भी पुलिस में एफ I R. जो कट्टों के अंदर बनी हुई दवाइयाँ पड़ी हैं जिनको इन्होंने पैक करना था अभी, उसके फिलहाल हमारे को काफ़ी इन्वेंट्री बन रही है, मैं उसके बाद ही कुछ बता सकता हूँ आपको। तो मशीनें यहाँ पे तो ब्लिस्टर स्ट्रिपिंग मशीन है जिससे हम पैकिंग करते हैं, और तो हमारे को कैप्सूल फिलिंग मशीन मिली है।
तो सर कितनी मशीन मिली और सील भी किया गया सर?